दोस्तों, Shehnaaz Kaur Gill को लेकर इस वक्त की रोंगटे खड़े कर देने वाली खबर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, मैं पूजा एक बार फिर से हाजिर हूँ सना से जुड़ी बिग अपडेट के साथ। दोस्तों, जब से Shehnaaz Gill की फर्स्ट मूवी और उनका नया म्यूज़िक वीडियो एल्बम रिलीज़ हुआ, सुपर हिट हुआ, ब्लॉकबस्टर हुआ, तब से हर रोज़ सना को नई नई फिल्मों और नए नए म्यूज़िक वीडियो एल्बम के ऑफर्स धड़ाधड़ आ रहे हैं। यहाँ तक कि एड वीडियोस के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनने के लिए भी उनके पास धड़ाधड़ ऑफर की लाइन लगी हुई है। आपको बता दें, BOLLYWOOD का हर प्रोड्यूसर डायरेक्टर इस वक्त शहनाज को अपनी मूवी और म्यूज़िक वीडियो एल्बम के लिए साइन करना चाहता है। दोस्तों, आपको बता दें, खुशी की बात तो ये है कि इसी से पता चलता है कि शहनाज को साइन करने का मतलब है दोस्तों किसी भी फिल्म या प्रोजेक्ट के सुपरहिट होने की 110% गारंटी। जी हाँ, आपको बता दें, क्योंकि शहनाज बहुत ही देखभाल करके ही हर मूवी या प्रोजेक्ट को साइन कर रही हैं इस वक्त, लेकिन अलग-अलग प्रोड्यूसर डायरेक्टर उन्हें अपने प्रोजेक्ट में लेने के लिए दोस्तों प्रेशर बना रहे हैं सना के ऊपर। लेकिन शहनाज हर फिल्म या प्रोजेक्ट को तो साइन नहीं कर सकती ना, और एक टाइम में भला कितनी फिल्में कर सकती हैं। लेकिन दोस्तों, प्रोड्यूसर डायरेक्टर ये बात समझने की तैयार बिल्कुल भी नहीं है। वो डेट्स की एडजस्टमेंट करने को शहनाज को बोलते हैं। तो इस पर शहनाज बोलती हैं कि मैं एक टाइम में एक ही प्रोजेक्ट या एक ही फिल्म करूँगी, मैं कोई नोट छापने की मशीन तो नहीं जो एक साथ बीस-बीस फिल्में साइन कर लूँ। अब देखा जाए दोस्तों तो सना की बात भी बहुत सही है, भला वो एक टाइम में कितनी फिल्मों की शूटिंग कर सकती हैं, वो भी एक इंसान हैं और अभी-अभी दोस्तों सदमे से बाहर आई हैं वो, और किसी भी इंसान पर इतना ही वर्कलोड डालना चाहिए दोस्तों जितना वो ओट सके। दोस्तों वहीं देखा जाए तो सना जो है आज तो वो जितनी चाहे फिल्म साइन कर लेंगी, लेकिन अगर कल ये फिल्म पूरी ना हो पाई तो इसमें प्रोड्यूसर डायरेक्टर के साथ साथ शहनाज को ही नुकसान होगा। जी हाँ, शहनाज हर कदम फूक फूक कर इस वक्त रख रही हैं और उन्हें पता है कि हर डिसीज़न का असर जो है उनके फ्यूचर पर पड़ने वाला है। आज शहनाज दोस्तों ज़्यादा पैसे के लालच में अगर ज़्यादा फिल्म साइन कर लेंगी तो कल उनका ही सुकून हराम होगा और जल्दी जल्दी में गलत फिल्म साइन हो जाएगी जो कि शहनाज के फ्यूचर के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। अगर सोच समझकर फिल्म साइन होगी तो अच्छा रहेगा। इसलिए Shehnaaz Gill दोस्तों सबसे पहले तो फिल्म की स्क्रिप्ट पढ़ती हैं, फिर बैनर देखती हैं, फिर फिल्म में अपना हीरो देखती हैं और उसके बाद ही अपनी फीस बताकर फिल्म साइन करती हैं। दोस्तों कुछ भी कहो दोस्तों, अब हमारी प्यारी राज दुलारी पंजाब की कैटरीना कैफ, इंडिया की क्वीन और हर दिल अजीज़ Shehnaaz Kaur Gill बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गई हैं और जीवन का हर फैसला बड़ा सोच समझ कर करती हैं वो। अब उनके इंटरव्यू में भी दोस्तों उनकी मैच्योरिटी का पता अच्छे से लगता है। जो latest इंटरव्यू आया था उसमें शहनाज कितनी मैच्योरिटी की तरह वो अपनी मैच्योरिटी का जो सबूत था वो दे रही थी अपने बातों से। जो जितने भी आंसरिंग कर रही थी वो न्यूज़ रिपोर्टर के, उसमें मैच्योरिटी झलक रही थी सना की। दोस्तों आपको बता दें, सिद्धार्थ जाने से पहले सना को जितनी सारे ज्ञान देकर गए हैं, जितना मोटिवेट करके गए हैं और माँ रीटा जितना मोटिवेट कर रही हैं इस वक्त सना को, उन सारी चीज़ों को फॉलो कर रही हैं शहनाज। हाँ, ये बात और है कि शहनाज अभी फ़िलहाल हंसना भूल गई हैं, खेलना भूल गई हैं, खिलखिलाना भूल गई हैं, लेकिन बहुत ही जल्द वक्त आएगा और शहनाज पहले की तरह हंसती मुस्कुराती दिखेंगी। लेकिन शहनाज को अगर देखा जाए तो पहले से ज़्यादा मैच्योर और स्ट्रॉन्ग हो गई हैं सना। वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है कि शहनाज को खूब सारी फिल्म इकट्ठे साइन कर लेनी चाहिए या एक एक करके सोच समझकर फिल्म साइन करनी चाहिए? जो भी आपको लगता है दोस्तों कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं। साथ ही ये भी ज़रूर बताएं दोस्तों कि क्या Shehnaaz Gill को अपनी फ़ीस जो है बढ़ा देनी चाहिए या पहले वाली फ़ीस ही जारी रखनी चाहिए। प्लीज़ दोस्तों जो भी आपको लगता है कमेंट्स ज़रूर करके बताएं, सजेस्ट ज़रूर करें सना को। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ वाला बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी ज़रूर प्रेस कर लें, बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों मैं पूजा फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट Video में latest अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, and thank you for supporting us.